Hello Friends, मैं हूं अविनाश कुमार। आई होप आप सबके एग्जाम बहुत बेहतरीन गए होंगे। Excise sub inspector fire station officer के आज के दिन 16 जुलाई के एग्जाम थे। पेपर के डिटेल एनालिसिस करेंगे, किस सब्जेक्ट से कितना प्रश्न पूछे गए, इस बार पेपर में क्या बदलाव रहा और ये पेपर को देखते हुए EXPECTED CUTOFF का अनुमान क्या रहेगा, एक आइडिया, एक रफ आइडिया हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। चैनल पर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। सबसे पहले आते हैं पेपर के लेवल के ऊपर। पेपर का लेवल एक तरह से कह सकते हो कि बहुत हद तक बहुत सारे प्रश्न ऐसे थे जो आसानी से ऑप्शन के ऊपर आप टिक लगा सकते थे। यदि आपका फैक्ट पूरी तरह से याद है, आप बहुत आसानी से पेपर को टिक लगा सकते लगा सकते थे। जैसे कौन से सब्जेक्ट के ऊपर हम बात करें तो करंट अफेयर का जो टॉपिक है, यहाँ पर कोई कन्फ्यूजन नहीं, क्योंकि आपको यदि आपने याद कर रखा है तो आपको ज़्यादा समय नहीं लगेंगे करंट अफेयर के टॉपिक ऊपर बनाने में क्वेश्चन। फिर या हिस्ट्री का क्वेश्चन हो, हिस्ट्री के जैसे यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड जो भी टर्म्स होते हैं यहाँ से प्रश्न ज़्यादा रहे। जो भी प्रश्न पूछे गए हिस्ट्री से ज़्यादातर एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड प्रश्न पूछेगा। कितने नंबर में रहे थोड़ी देर में हम लोग बात करते हैं। फिर इकोनॉमिक्स की बात करें, ये भी आसान था, पर कुछ प्रश्न बहुत ज़्यादा ट्रिकी थे, ऑप्शन में बहुत ज़्यादा ट्रिकी थे। ठीक उसी तरह से साइंस के भी बहुत सारे प्रश्न ऐसे थे, पढ़े हुए थे, पर ऑप्शन इतना ज़्यादा ट्रिकी था तो कि उसको अटेम्प्ट लेना, एक सही एक राइट अटेम्प्ट लेना बहुत कठिन का काम था। तो साइंस सेगमेंट भी ओवरऑल आप कहोगे तो एक तरह से मॉडरेट टू टफ लेवल के पेपर थे साइंस सेगमेंट का। ज्योग्राफी की बात करें, ये आसान था, यहाँ पर कोई यदि आपने अच्छे से इंडियन ज्योग्राफी करके गए, एक ही वर्ल्ड ज्योग्राफी से रिलेटेड प्रश्न थे, नहीं तो ज़्यादातर प्रश्न यहाँ पर इंडियन ज्योग्राफी से रिलेटेड ही प्रश्न पूछे गए। और यहाँ पर सारे प्रश्न ऐसे थे जो कई बार आपने पढ़ रखा होगा, तो यहाँ पर कोई दिक्कत मुझे नहीं लगता कि हुए होंगे। यहाँ पर जो बदलाव हुए, एक बदलाव हुआ इंग्लिश से पेपर पूछे गए और टोटल नंबर ऑफ प्रश्न की बात करें तो यहाँ से तीन प्रश्न पूछे गए जो यहाँ पर बदलाव हुए। अब यहाँ पर लोगों को हल्की फुल्की इंग्लिश कम से कम सीख कर जाने होंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ी बहुत आपको सीख, क्योंकि हर नंबर यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आप जैसे देख रहे हैं वैकेंसीज के नंबर कम रहे हैं, कैंडिडेट के नंबर बढ़ रहे हैं, लोग पढ़ने वाले कैंडिडेट बढ़ रहे हैं। अब यहाँ पर जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा स्मार्ट मेहनत करोगे, तब जाकर आप मेरिट में आ पाओगे। आपको मेहनत की रेस में पूरी तरह से भागना नहीं है कि भैया मेहनत मेहनत करनी है, हमें वो नहीं करना। जैसे बहुत सारे कोचिंग संस्था वाले जो करवाते भैया ये सब्जेक्ट कर लो, ये सब्जेक्ट कर लो, और जितने भी सब्जेक्ट से आप देखो, एक साइंस सेगमेंट को छोड़ दो तो बाकी सेगमेंट से प्रश्न लगभग इतने रहे जिसमें आप मेरिट में सिर्फ आपको योगदान दे सकता है। यानी जिस सब्जेक्ट के ऊपर इतना डिटेल में, इतना डेप्थ में हज़ार बार पढ़ रहे हैं, उससे ज़रूरी ज़्यादा ज़रूरी है कि आप साइंस सेगमेंट के ऊपर ज़्यादा ध्यान दें, क्योंकि लगातार साइंस सेगमेंट हमेशा इंपॉर्टेंट रहा। इकोनॉमिक्स के भी क्वेश्चन ट्रिकी थे, तो यहाँ पर भी मैं कहूँगा मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन थे। एक दो, हाँ, ऐसा नहीं थे कि आपने पढ़ा नहीं होगा, सारे प्रश्न पढ़े पढ़ा हुआ है, बस थोड़े से ऑप्शन टिक लगाने में, सही लग, सही अटेम्प्ट लेने में ट्रिकी क्वेश्चन थे। यहाँ पर वर्ल्ड हिस्ट्री से एक या दो क्वेश्चन थे, तो ज़्यादा यहाँ पर नहीं, मिसलेनियस से भी कुछ क्वेश्चन थे। और ज़्यादातर ओवरऑल आप बात करोगे पेपर कैसा था, तो पेपर आप कह सकते हो आसान थे। जहाँ पर आसान से प्रश्न अटेम्प्ट की बात करें सत्तर से ज़्यादा आप ले सकते थे। वैसे कैंडिडेट जो रेगुलर लगातार, चाहे bihar daroga 2019 दे रखा होगा, 20 दे रखा होगा, तो ये लगातार प्रिपरेशन करते आ रहे हैं, ऐसे कैंडिडेट आसानी से 70 प्लस कर सकते थे। कोई हेजिटेशन नहीं, कोई दिक्कत नहीं, कोई कंफ्यूजन नहीं, आसानी से 70 प्रश्न हो सकते थे यहाँ पर। और यहाँ पर लोगों ने किया भी होगा। और यहाँ पर CUTOFF के ऊपर जब हम बात करेंगे तब आपको ये रफ आइडिया मैं दे दूंगा। अब आते हैं कितने क्वेश्चन किस सब्जेक्ट से पूछेगा। ये मैंने रफ किया था, तो रफ में देखें तो साइंस सेगमेंट से टोटल प्रश्न पूछेगा 18 क्वेश्चन पूछेगा, और जिनमें से 18 क्वेश्चन में से आप देखें तो बायोलॉजी से बहुत कम प्रश्न रहा और सबसे ज़्यादा प्रश्न यहाँ पर पूछे गए फिजिक्स सब्जेक्ट से। जैसे हम लोग लगातार फिजिक्स को इग्नोर करते आ रहे हैं, इस बार फिजिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और फिजिक्स का जो ऑप्शन थे ना बहुत ज़्यादा ट्रिकी थे। आप सावधानी से यदि ध्यान देकर आप नहीं बनाते ना, आप आसानी से वो प्रश्न को गलत कर सकते थे। यानी साइंस को मैं सीधे तौर पर कह सकता हूँ कि टफ लेवल के क्वेश्चन थे। आप थोड़ा सा आपका ध्यान हटा, ये सेगमेंट 18 में से आप 8-10 के अंदर आ जाओगे अपने स्कोर पे, इतना ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चन थे। तो साइंस सेगमेंट पूरी तरह से आप टफ कर सकते हो। और फिजिक्स के नंबर ऑफ क्वेश्चन काउंट करना चाहो तो ये 2, 3, ये रहा 4 एंड 5, 6, 7, 8, टोटल 8 प्रश्न पूछे गए फिजिक्स से। बायो से देखें तो 1, 2, 3, 4, 5, 5 प्रश्न रहा बायो से। और केमिस्ट्री से आप देखें तो 1, 2, 3, 3 प्रश्न रहा सिर्फ केमिस्ट्री से। तो आप क्वेश्चन के पैटर्न देखेंगे तो काफ़ी हद तक आप साइंस अच्छे लेवल के साइंस थे, आसानी से नहीं बनाए जा सकते थे। ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी आप जितने भी 13 प्रश्न पूछे गए ज़्यादातर प्रश्न आप आसानी से अटेम्प्ट ले सकते, कोई कंफ्यूजन नहीं। थोड़े बहुत यदि आपने मेहनत सही से नहीं किया होगा तब जाकर थोड़ी बहुत मुश्किल आए होंगे। अब यहाँ पर मैं इस सेगमेंट को जो ज्योग्राफी के प्रश्न पूछे गए आसान कहूँगा। इंग्लिश पहली बार सभी कैंडिडेट के लिए रहा। कुछ कैंडिडेट होंगे जो सीजीएल के एग्जाम में देते आ रहे हैं, कुछ कैंडिडेट होंगे जो इंग्लिश के ऊपर थोड़ा बहुत ध्यान दे रखा होगा, तो इंग्लिश आसान ही थे, पर यहाँ पर।
ज़्यादातर अवेयर नहीं थे इंग्लिश को लेकर, तो यहाँ पर मैं ये सेगमेंट को पूरी तरह से आउट ऑफ सिलेबस कहूँगा। और साथ में जितने जनरल ऑफ कैंडिडेट हैं, जो ज़्यादातर कैंडिडेट एग्जाम बिहार दरोगा के देते हैं, वो सारे कैंडिडेट इंग्लिश नहीं पढ़ते, इंग्लिश इंग्लिश को इग्नोर करके चलते हैं, तो ये सेगमेंट को भी आप टफ लेकर चल सकते हो। यहाँ पर फिर बात करें पॉलिटी और सिविक्स से, तो पॉलिटी से सिविक्स यानी एक ही प्रश्न थे, ज़्यादा नहीं थे। हाँ, हमेशा रहते हैं, हमेशा दो से तीन प्रश्न रहते हैं, पर इस बार सिर्फ एक प्रश्न पूछे गए। पॉलिटी की बात करें, टोटल प्रश्न रहा दस क्वेश्चन, जिसमें से एक बिहार पॉलिटी से रिलेटेड रहा, जो आ, पहली बार बिहार में राष्ट्रपति शासन कब लगाए गए थे, ये प्रश्न थे, और एक सिविक्स से प्रश्न रहा, और बाकी जो आठ प्रश्न रहे ये भारतीय संविधान से, और ज़्यादातर प्रश्न कुछ आपको स्टेटमेंट से रिलेटेड थे और ज़्यादातर आर्टिकल से रिलेटेड प्रश्न पूछे गए थे जो आसान थे, जैसे सुप्रीम कोर्ट के आर्टिकल्स पूछ दिए गए, और फिर किसी को कोरम पूरा करने के लिए कितने सदस्य होने चाहिए, इस तरह के प्रश्न पूछे गए। और एक और प्रश्न थे जो मुझे याद है पर अब याद नहीं आ रहा है, तो ये इस तरह के पॉलिटी में प्रश्न पूछे गए। फिर इसके बाद बात करें मॉडर्न हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री से ज़्यादा, हाँ मॉडर्न हिस्ट्री है, तो मॉडर्न हिस्ट्री से बात करें तो सात क्वेश्चन टोटल पूछे गए और ये भी सेगमेंट आसान थे। ज़्यादातर प्रश्न के आसानी से अटेम्प्ट ऑप्शन भी इस तरह से सेट किया गया था कि आप आसानी से राइट ऑप्शन को चुन सकते थे। यहाँ पर ज़्यादा कंफ्यूजन, हाँ एक गांधी जी वाले प्रश्न को लेकर बाकी छोड़ दिया जाए, गांधी जी वाले प्रश्न के एक थोड़ा सा ऑप्शन ट्रिकी था, अटेम्प्ट ज़्यादातर कुछ लोग सही किए होंगे, कुछ लोग गलत कर कर आए होंगे, तो मैं सजेस्ट ये कहूँगा कि मॉडर्न हिस्ट्री एक दो प्रश्न को आप इग्नोर कर दो, ट्रिकी थे, बाकी प्रश्न आप आसानी से अटेम्प्ट ले सकते थे। इसके बाद बात करें, यहाँ पर एक और नया सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस किया गया, यहाँ पर हिंदी। अब हिंदी मैं जानता हूँ कि ज़्यादातर कैंडिडेट बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर 2019 के लिए प्रिपरेशन किया होगा, 20 के लिए प्रिपरेशन किया होगा और हिंदी पढ़ा होगा, तो हिंदी के चार क्वेश्चन जो पूछे गए एक तरह से मैं बोनस अंक के तौर पर लूंगा, तो ये आसान सेगमेंट से ज़्यादा मुश्किल नहीं थे। कुछ मुहावरे पूछे गए और जो मुहावरे ज़्यादातर जैसे घड़े में सागर भरना, फिर इसी तरह के कुछ मुहावरे पूछे गए और एक संधि विच्छेद थे और एक शायद मुझे याद नहीं है, तो इसी तरह से चार प्रश्न हिंदी में पूछे गए। देन बात करें current affair, current affair Bihar के करंट अफेयर से भी एक प्रश्न इस बार पूछे गए, यानी जैसे बहुत सारे कैंडिडेट लगातार बहुत सारे क्या हम लोग भी लेकर चलते हैं कि बिहार से प्रश्न नहीं पूछे जाते, पर यहाँ पर बिहार से रिलेटेड अब भी दो दो प्रश्न आ गए, इंडियन पॉलिटिक्स से रिलेटेड एंड अब एक एंशिएंट हिस्ट्री का जो प्रश्न पूछा गया, जो भी बौद्ध या जैन धर्म थे, शायद जैन धर्म बौद्ध धर्म था, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, तो ये भी एक तरह से बिहार हिस्ट्री से रिलेटेड, तो एक तरह से आप कह सकते हो कि बिहार से रिलेटेड तीन प्रश्न पूछे गए टोटल। तो बिहार से रिलेटेड भी आपको, क्योंकि मेरिट में हमें आना, वैकेंसीज बहुत ज़्यादा कम है, तो बिहार को भी इग्नोर करके नहीं चल सकते। कुछ इंपॉर्टेंट जो बिहार में इवेंट हुए उन इंपॉर्टेंट इवेंट से हमेशा पूछे जा रहे हैं प्रश्न। और यहाँ पर आप ये यहाँ पहली बार नहीं है, आ, लगभग 2020 दरोगा में भी एक बिहार से रिलेटेड कुछ प्रश्न पूछे गए थे, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा गया था, तो हाँ, हमेशा पूछे जाते आ रहे हैं, तो यहाँ पर बिहार को अब इग्नोर करने लायक है नहीं। बिहार को थोड़ी बहुत ही इंडियन पॉलिटिक्स से रिलेटेड हिस्ट्री तो आप पढ़कर जा ही रहो, ज़्यादा आपको बिहार ज्योग्राफी के ऊपर ध्यान नहीं देना। हाँ, बिहार ज्योग्राफी से रिलेटेड एक दो प्रश्न आपको मिल जाएंगे, जैसे सोन रिवर वाला, कोइलवर पुल वाले पूछे गए थे किस रिवर पर, जो बिहार से रिलेटेड है, तो बिहार ज्योग्राफी से रिलेटेड है, तो बिहार ज्योग्राफी में भी एक क्वेश्चन आ गया। टोटल चार क्वेश्चन निकल कर आ गए यहाँ पर आ, बिहार से रिलेटेड। तो बिहार करंट अफेयर और डे रिलेटेड एक प्रश्न थे और एक डे का जो बायोडाइवर्सिटी के थीम क्या है, इससे रिलेटेड प्रश्न पूछे गए थे। तो दो प्रश्न डे से रिलेटेड। करंट अफेयर ओवरऑल आपका हो तो 20 क्वेश्चन यहाँ पर टोटल करंट अफेयर पूछे गए। सबसे ज्यादा प्रश्न करंट अफेयर सेगमेंट से पूछे गए, उसके बाद यहाँ पर बायो साइंस सेगमेंट से पूछे गए, देन आपका ज्योग्राफी से पूछे गए, और फिर उसके बाद आपका हिस्ट्री पॉलिटी से अच्छा खासा प्रश्न पूछे गए। फिर इसके बाद हम बात करें मैथ्स से, तो मैथ्स ये नहीं, ये मेडिवल हिस्ट्री है। मेडिवल हिस्ट्री तीन ही प्रश्न पूछे गए, एक औरंगजेब की मृत्यु से रिलेटेड और दो प्रश्न ऐसे पूछे गए, एक विजयनगर साम्राज्य के कुछ एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड टर्म्स पूछ दिए गए जो क्या कहे जाते थे, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं था तो तुक्का लगाया। एक और मॉडर्न हिस्ट्री से ही पूछे गए, जो भी एक तरह से मेडिवल काल में आ, जो जागीरदार जमीन दिए जाते थे तो उसे क्या कहे जाते थे, इस तरह के प्रश्न जो एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड प्रश्न रहा। तो या मेडिवल हिस्ट्री भी, यानी ज़्यादातर यही सजेस्ट किए जाते हैं कि आप राजा महाराजा के ऊपर ज़्यादा फोकस ना कर कर मेडिवल हिस्ट्री के एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर फोकस कर लो, आर्ट एंड कल्चर के ऊपर फोकस कर लो, आसानी से अच्छे प्रश्न आप अटेम्प्ट करके आ सकते हो और सही अटेम्प्ट करके आ सकते हो। तो मेडिवल हिस्ट्री भी जिस तरह से हम लोगों ने बात किया था ठीक वैसा ही रहा। इकोनॉमिक्स की बात करें, टोटल नाइन क्वेश्चन पूछे गए, तो ये सेगमेंट यहाँ पर भी फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ पांचवें नंबर में सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे गए इकोनॉमिक्स से, और छठे नंबर में मॉडर्न हिस्ट्री से ज़्यादा रहे, एक तरह से हिस्ट्री कंबाइंड कैलकुलेट कर दे तो चौथे नंबर पर आ जाएंगे। तो दिन बात करें इकोनॉमिक्स से नौ क्वेश्चन पूछे गए और अच्छे लेवल के प्रश्न थे, ट्रिकी थे। एक तरह से मैं यहाँ पर कहूँगा ज़्यादातर प्रश्न मॉडरेट टू टफ लेवल के थे, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे लोगों को परेशानी हुआ होगा। कुछ प्रश्न को आप आसानी से ले सकते थे अटेम्प्ट, पर वो उन प्रश्न के भी ऑप्शन इतना ज़्यादा ट्रिकी थे, आप राइट अटेम्प्ट चुनना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट काम था। एग्जाम हॉल में आप रहते हैं उस समय लगेगा कि हाँ आपने सही अटेम्प्ट लिया है, पर जब एग्जाम हॉल से बाहर आएंगे तो इतना ट्रिकी क्वेश्चन थे, ये प्रश्न इकोनॉमिक्स के आपको गलत ही हुए होंगे ज़्यादातर, कुछ लोगों के सही हो, हुए होंगे, ये मैं नहीं कहता कि नहीं सही हुए हुए होंगे। दिन बात करें वर्ल्ड हिस्ट्री, तो वर्ल्ड हिस्ट्री से दो प्रश्न रहे, जो एक था वर्ल्ड वार से रिलेटेड, दूसरा भी प्रश्न था वर्ल्ड वार से रिलेटेड, दो प्रश्न रहे वर्ल्ड वार से ही रिलेटेड यहाँ पर पूछे गए। एंशिएंट हिस्ट्री से सिर्फ एक प्रश्न पूछे गए, बहुत एग्जैक्ट मुझे प्रश्न का नाम याद नहीं है। मिसलेनियस से यहाँ पर चार क्वेश्चन पूछे गए। अब एक प्रश्न यहाँ पर मूवी से रिलेटेड पूछे दिए गए और इस मूवी के सारे कैरेक्टर जो आ, रोल निभाया, सबके नाम याद है पर एग्जाम हॉल में ही नाम भूल गए। तो यहाँ पर शायद गलत हुआ होगा, पर एग्जैक्ट मुझे नहीं, मैंने चेक भी नहीं किया। तो पहली बार जेम्स बॉन्ड मूवी के कैरेक्टर किसने, कैरेक्टर को किसने निभाया था, किस एक्टर ने निभाया था, इस तरह के प्रश्न पूछे गए। मिसलेनियस से चार प्रश्न यहाँ पर पूछे गए। यानी ओवरऑल बात करें तो एक तरह से पेपर आसान थे। आसान कितना, सत्तर प्रश्न आप आसानी से बिना रुके सारे कैंडिडेट जितने भी हल्की फुल्की लगातार प्रिपरेशन करते आ रहे हैं वो सारे कैंडिडेट सत्तर प्रश्न ले सकते थे। अब वैसे कैंडिडेट की बात करें, अब क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं यहाँ पर सिर्फ बारह सौ अस्सी कैंडिडेट के रिजल्ट देने, ज़्यादा रिजल्ट यहाँ पर देना नहीं है। और यहाँ पर ये बारह सौ अस्सी कैंडिडेट है, ये ऐसे है जैसे मैं अपने लेवल के ऊपर बात करूँ, मैं रिवीजन लगभग ना के बराबर करके गया था। रिवीजन एक तरह से जैसे मुझे पॉलिटी के आर्टिकल पूछ दिए गए, वहाँ पर बहुत ज़्यादा परेशानी से ऑप्शन एलिमिनेट करके बनाने पड़े। ज़्यादातर ये रिवीजन करके जाता, डायरेक्ट टिक लगा कर आता। तो यहाँ पर जो मुश्किल मेरे साथ हुए, जितने भी कैंडिडेट, जितने कैंडिडेट के यहाँ पर रिजल्ट देने हैं उनके साथ ये मुश्किल नहीं आए होंगे। तो मैं यहाँ पर एक तरह से रफ आइडिया लेकर चलूँ तो उसके हिसाब से बात करें, बेस्ट अटेम्प्ट यदि आपका 83 से ज़्यादा है, जो एक राइट अटेम्प्ट की बात कर रहा हूं मैं, ये गलत सही नहीं, मेरे कलम जो रुके थे लगभग 80 से ज़्यादा प्रश्न अटेम्प्ट कर चुका था तब जाकर कलम रुके थे। फिर उसके बाद कुछ तुक्का लगाया, लगभग अप्रॉक्स 94 या 95 प्रश्न अटेम्प्ट लिए। और यहाँ पर सारे लोग जितने भी जितने कैंडिडेट के यहाँ पर बारह सौ अस्सी कैंडिडेट के रिजल्ट देने, ट्वेंटी टाइम्स रिजल्ट देने, छियासठ के छियासठ या चौंसठ सीट है, ठीक एग्जैक्ट आप देख लेना, छियासठ या चौंसठ सीट ही है और उसके ट्वेंटी टाइम्स रिजल्ट दिए जाएंगे जो बारह सौ अस्सी निकल कर आएगा। मैंने मल्टीप्लाई किया था, मुझे अब भी याद नहीं आ रहे, तो बारह सौ अस्सी के करीब यहाँ रिजल्ट दिए जाएंगे। थोड़े बहुत रिजल्ट ज़्यादा दे दिए जाते तो चौदह सौ के करीब रिजल्ट दिए जाएंगे। अब ये चौदह सौ जो कैंडिडेट यहाँ पर एग्जाम में बैठे होंगे ये ऐसे कैंडिडेट होंगे जो ना के बराबर गलती की होगी। जो जहाँ पर मैं गलती करके आ रहा हूँ, जहाँ पर जिस प्रश्न में आसानी से नाइन्टी के आसपास, नब्बे के आसपास एग्जैक्ट सही होना चाहिए था, एग्जैक्ट सही होना चाहिए था, पर यहाँ पर मैं गलती कर कर आ रहा हूँ। शायद मेरे स्कोर होंगे अस्सी के करीब, मैं चेक नहीं किया, अस्सी से नीचे होंगे पर ऊपर नहीं गए क्योंकि कुछ नेगेटिव अच्छा खासा गया होगा, मैंने अभी तक प्रॉपर वे में चेक नहीं किया है। तो देन बात करें नाइन्टी क्वेश्चन के आसपास यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट होंगे जो अटेम्प्ट लेकर आए होंगे। तो मैं जनरल कैंडिडेट में आते हैं और ऊपर से मैंने अप्लाई कर दिया यूआर कैटेगरी में, तो यूआर कैटेगरी में मेरे हिसाब से जो लग रहा है तिरासी से ज़्यादा स्कोर है, तब आप अपने आप को सेफ मानो। और यहाँ पर एक यानी तिरासी बहुत सारे कैंडिडेट होंगे जो बाहर होने जा रहे हैं, कुछ ही कैंडिडेट होंगे तिरासी से ऊपर आप स्कोर कर रखा है, क्योंकि यहाँ पर स्कोर उनका स्कोर में कमी नहीं है, वैकेंसीज कम है। वैकेंसीज कम होने की वजह से कैंडिडेट जो स्कोर आपका है।
जो रिजल्ट का उम्मीद कर सकते ये थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएंगे। नहीं तो वैकेंसी जैसे 2000 के करीब रहते तो ये CUTOFF लगभग 70 के करीब, जैसे मैंने कहा ना 70 के आसपास जितने भी कैंडिडेट है 70 के आसपास एक बेस्ट अटेम्प्ट मैं कह सकता हूं इस पेपर के लेवल के ऊपर, क्योंकि साइंस सेगमेंट इतना आसान नहीं था, बहुत ट्रिकी प्रश्न थे, इकोनॉमिक्स बहुत ज़्यादा ट्रिकी थे, इंग्लिश एक तरह से 3 प्रश्न पूछे गए, इसे हटा ही दो, हिंदी सारे लोग अटेम्प्ट कर ही रखा होगा। तो ये साइंस और इकोनॉमिक्स यहाँ पर लोग अच्छे जितने भी ज़्यादा मेहनत कर रखा होगा उनसे भी बनाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल आए होंगे। तो यहाँ पर मैं यदि नंबर ऑफ वैकेंसीज 2000 करीब होते तो 70 बहुत हद तक सेफ स्कोर रहता, पर यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज सिर्फ 64 या 66 है, तो यहाँ पर ज़्यादा ही CUTOFF रहेंगे, इससे कम नहीं मेरे हिसाब से। इसके ऊपर हम लोग जब बहुत सारे कैंडिडेट से बात कर लेंगे उसके बाद हम लोग बात करेंगे CUTOFF के ऊपर क्या रहेंगे। एक गुड अटेम्प्ट की बात करें तो 80 के करीब आपने सही किया तो बहुत बेहतरीन है, और 70 के आसपास सही किया तो एक एवरेज अटेम्प्ट मैं कहूँगा, एक राइट अटेम्प्ट की बात कर रहा हूँ, 70 के करीब आपने सही करा, एक बहुत अच्छा आपने कोशिश किया, गुड अटेम्प्ट। 80 के करीब आपने सही किया तो एक अच्छा अटेम्प्ट है। 83 से ज़्यादा है तो आप मेरिट में आने वाले कैंडिडेट हैं, यूआर कैटेगरी के लिए स्पेशली बात करें तो जनरल 83 से ज़्यादा ही रहने की उम्मीद रहेंगे, कम की उम्मीद बहुत ज़्यादा लगभग ना के बराबर रहेंगे कि इससे कम जाए। चलिए देखते हैं क्या होता है और लोगों के स्कोर निकल कर आते हैं, लोगों से बात करते हैं, उसके बाद क्या निकल कर आता है उसके बाद हम लोग कल के दिन या उसके अगले दिन हम लोग बात प्रॉपर वे में करेंगे CUTOFF के ऊपर। पर अभी के लिए एक रफ आइडिया था, इतने के आसपास आपने अटेम्प्ट किया तो एक अच्छा अटेम्प्ट माना जाएगा, एक अच्छा स्कोर है प्रिलिमिनरी एग्जाम के बाद आगे के स्टेज मेंस एग्जाम के लिए। अब ये 83 मैं क्या बोल रहा हूँ, राइट क्वेश्चन, क्वेश्चन अटेम्प्ट, अब इसमें मल्टीप्लाई 2 कर दोगे कर दोगे आप तो ये आपका स्कोर निकल कर आ जाएगा। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।